हेलो गाइज and welcome back to my channel मैं हूँ सुर्भी Indian Girl in Europe आज एक और नए topic के साथ आई हूँ जो कि बहुत ही important है अगर आप Germany move कर चुके हो या यहां पर रह रहे हो तो वीडियो एंट तक देखना है क्योंकि इधर पर बहुत ही छोटी मोटी सी बाते हैं पर बहुत जरूरी है यहां पर तो जो वीडियो का topic है वो है दूज इन जर्मनी हो सकता है कुछ जो दूज है वो आपको ऐसा लगे आ रहे यह तो बहुत ही नॉर्मल दूज है लेकिन वो तब ही पता चलता है जब आप यहां पर रह रह होते हो इंडिया में इतने important नहीं होते पर यहां पर बहुत important होते हैं वीडियो का मकसद यह है कि आपकी life जब आप initially यहां पर आओ तो easy हो जाए तो जो भी points है वो मैंने बहुत सोच समझ के और note down करके और आज मैं आप लोगों से share कर रहे हैं तो वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला point है आप अपने जो भी original documents है वो अपने साथ केरी करो केरी करें नहीं का मतलब यह है कि अगर आप इंडिया से यहां आरहे हो तो वो चाहिए आपके marriage certificate हो आपके education certificates हो या और कोई भी important certificates है वो अपने साथ केरी करना चाहिए यहां पर क्योंकि यहां पर कभी भी ज हो यहां पर एक जगे से दूसरी जगे जा रहे हो जैसे हम जर्मनी से Switzerland जाते हैं तो दो documents या दो जो कार्ट है वो हमेशा आपको अपने साथ करी करने चाहिए सबसे पहला यहां का जो resident card है वो बहुत important है वो हमेशा आपके साथ आप रहना चाहिए और दूसरी चीज जो होत सबस्क्राइब करने चाहिए तो इन दोनों को आप हमेशा अपने साथ करके रखो दूसरा point है वो है बहुत ही छोटी सी बात है पर बहुत important है यहां पर वह है अगर आप house hunt करते हैं आपकोर्स आप यहां आओगे चाहिए आप student चाहिए आप जूब करने आ रहे हो आप सबस बताया है जहां से आप लोग घूंड सकते हो वहां पर आपको premium membership लेनी चाहिए अपनी premium membership लेनी चाहिए उससे क्या होगा आपको easily जो है वो घर या flat जो है वो मिल जाएगा ऐसी कोई जगे जो बड़ी सिटीज है जैसे Munich हो गया Berlin हो गया प्लस चुटगार्ड हो गया इसमें बिलकुल बहुत जरूरी है एडवाइजिबल है फिर जो छोटी सिटीज है या छोटे टाउन से उसमें मैं आपको recommend करूंगी suggest करूंगी local agencies होती है जो house search करने में help करती है तो उनके through भी आप ढूंड सकते हो पर bigger cities जितनी भी है मतलब मैंने सिफ तीन नाम लिये है अगर वह बहुत important है और यह इसलिए भी important है क्योंकि आप एक ऐसी country में आ रहे हो जहां कि जो भाशा है वो different है यह वो point है जो मैं हमेशा सब लोगों से recommend करती हो वो यह है कि जैसे ही आप यहां पर आ जाओ तो आपको अपना German जो है वो day one से start करना चाहिए मैं यहां आने के बाद इसल लेकिन अगर आप पहले से ही प्रिपेर कर रहे हो और आप इंडिया में जो है अपनी German language कर सकते हो अपनी बेसिक लेवल की तो वह आपको कर लेना चाहिए क्योंकि कही ना कहीं मतलब आफ तर वन एयर आफ तर चू यह आपको जर्मन सीखनी ही पड़ेगी हो सकता है आपको अपनी जल्दी सेखनी हो सकते है आपको सिटीजन्शिजिप के लिए सीखनी ऌडिए अपके ज diceak के लिए सीखनी पड़ेगी आपका जिचों के लिए सीखनी पड़े क्योंकि वह लोगों की जो जो स्कूलिंग है वह जर्मन लैंगवेज में होगी तो ऐसे बहुत सारे cases होते हैं तो सारे ही Indians को या जितने भी लोग यहाँ पर आते हैं दूसरी country से उन्हें एक ना एक दिन German language सीखनी पड़ती है तो बेटर यह है कि जितने जल्दी start कर दो चाहिए वो India हो चाहिए वो Germany हो उतनी जल्दी start करो German language सीखना Next point है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा शायद जो लोग यहाँ आ गए होंगे उनके friends या family के थुरू पता चला होगा या किसी वीडियो को देख के आपको पता चला होगा यह point है यह है insurance related आपको जैसे ही आप यहाँ पर आ जाते हो तो आपको liability insurance लेना बहुत जरूरी होता है बहुत महेंगा नहीं होता बहुत सस्ता होता है पर still वो liability insurance जो है वो आपको लेना ही चाहिए मतलब सब आपको यही बोलेगे अगर आप यहां पर आ जाते हो पर कभी कभी ऐसा होता है हम जब आते हैं फिर हम नहीं लेते बहुत टाइम तक और फिर उसके बाद कुछ ऐसा हो जाता है कि आपको बहुत सारा पे करना पड़े because of आप किसी की चीज़ डेमेज कर दो या कुछ तो यहां जितने भी लोग होते हैं maximum लोगों के पास liability insurance होता है हमारे इंडिया में liability insurance नाम का कोई चीज़ नहीं होती तो हमें नहीं पता होता पर आप जैसे ही यहां पर आते हो liability insurance ले लो और कुछ cases में कुछ लोग जो हैं वो legal insurance भी लेते हैं इसी के साथ मैं रिवार को थैंक्यू करना चाहती हूं इस वीडियो को sponsor करने के लिए और उनके कुछ एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग जो फीचर से उसके बारे में बात करना चाहती हूं अगर आप 200 euro या उससे जादा ट्रांसफर करते हो monthly तो आप eligible हो जाते ह AIG Accidental Insurance के लिए automatically आप eligible हो जाते हो और इनके पास अभी के टाइम पिश इल्वर एंड गोल्ड जो है Accidental Insurance है जो की cover करता है 650 euro per month and 1200 euro per month बागी की details आप link में पढ़ सते हो क्या क्या है but this is very good chance because अगर आप पैसे भेजोगे तो आप automatically जो है वो इस पर्टिकुलर उफर में eligible रहोग बनी ट्रांसफर करो और इस तरीके के जो features है उस पे आप मतलब उसका फाइदा उठाओ बाकी की दो जो दो free link मैं आप लोगों को हमेशा देती हूं transfer करने के लिए Europe to India या UK to India वो जो है वो description box पे होगी और इस particular insurance के बारे में और offer के बारे में features के बारे में सारी details जो है वो भ क्योंकि बहुत important होता है आपके mental satisfaction के लिए यह है कि जो हम India से यहां पर move होते है तो हमारा calculation जो होता है यूरो तो इंडिया में convert होता है फिर चाहे हम हरा धनिया खरीदें हमें लगता अरे इतना महेंगा चाहे हम हरी मिर्च खरीदें तो हमें लगता अरे बापरे इतना महें लेकिन आप अपने आपको prepare कर लो कि यहां पर हर चीज यूरो में होगी हर चीज जो है वो एक minimum पैसे से minimum यूरो से जो है वो start होगी तो आपको बहुत ज़्यादा प्रिप्यार होना पड़ेगा नहीं तो आप यहां पर कम से कम मुझे लगता है कि एक साल तक जो है यूरो करने में आपको बहुत दुख होगा या आपको लगेगा रहे यार मैं बहुत ज़्यादा स्पाइन कर रहा हूं बद अफकोर्स अजनी कि यहां के हिसाब से होगी तो आपको एक्सपेंस जो है वो भी यहां के हिसाब से होंगे तो जो छोटी-मोटी चीजें है यह सारी ही चीजें है उसमें आप अपना माइं प्रिपेर कर लो कि यहां जो है वो यूरो चलता है और फॉर टाइम बिंग मतलब कुछ टाइम के लिए बूल जाओ कि यार हमें कनवर्ट करना है यूरो तो इंडिया बहुत इंपोर्टेंट है बहुत ज़रूरी है मैंटल सेटिसफेक चाहिए वो फेस्बुक के थ्रू करो या आपके लोकल जो ग्रूप्स है आपका खुद का कोई कम्निटी ग्रूप है कर लो क्योंकि जब आप यहां पर रहने लगते हो ना तो अगर आप जादा लोगों से मिलते जुलते नहीं हो अपना सोशल सर्कल नहीं बढ़ा बढ़ा तो एक टाम के बाद आपकी लाइफ बोरिंग हो चाहिए और आपको लगेगा यार आप वापस जाना है तो इस केस में मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आपको जरूर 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 अपने जैसे लोगों को ढूनना चाहिए आते से ही कम्निटी जो है वो जॉइन करनी चा हमने तो कुछ लुट नहीं चाहिए हममें कुछ नहीं करना है बहुत सारे ऐसे लोग साहिए होते हैं निहें कभी भी कुछ नहीं करि नहीं करिय हूँ और उने ताल चावल नहीं आए यहांने से पहले जो आपको रहार बनाना तो क्योंकि यहां पर आप बहुत् realistically ही सीखना चालू कर दो क्योंकि वो जो स्किल्स है वो यहां पर सबसे जादा काम आईगी चाहिए वो आपके फ्रेंज के साथ मिलने से लेकर खुद जो है अपना पेट भरने से लेकर वो जो इंपोर्टेंट के लिए वो बहुत जादा जरूरी है अपनी मम्मी को बोल सकते हैं अब मुझे जो है वो कुकिंग करनी आती है यह बहुत ही अच्छी बात है अगर आप यह सीख लेते आने से पहले एक और बात जब हम आते हैं तो इन लोगों के लिए भी बहुत डिफिकल्ट होता है जर्मन के लिए हमारे साथ कॉपप करनी में और हमें भी थोड़ा डिफिकल्ट होता है बट प्स्टुडेंस बहुत एजली यह कर लेते हैं की लोगोंन फ्रेंड बना लेते हैं और उनके कल्चर को जो है वो जानने लगते हैं उनके साथ एंजओ करने लगते हैं बट जो लोग जॉब करने कe पाद यहां पर आते हैं करने के लिए डारेकटन आते हैं तो उनके लिए थोड़ा सा डिफीकल्ट होता है। तो इंपोर्टंट होता है कि आप जो लोकल फ्रेंड से उने बनाओ ताकि आप जो जो लोकल कलचर है उसके बारे इंजॉय किया है यहां पर वो है बजट में ट्रावल करना बहुत ही मज़ाद है बजट में ट्रावल करना मैं इसलिए आपको बता रही हूं क्योंकि वो जो बस होती है जैसे फ्लिक्स बस हुई उसमें ट्रावल करने में बहुत मज़ाता है यूरोप में इधर से उधर आप जा रहे हो कहीं पर या बीद जर्मानी सबसे तो मज़ा हो जो जाए यहां कि आप होस्ट्राइल मोर फोस्टेल मे रोकते हैं और हॉस्ट्राविरल्यमे पाफ्डेल मिलते हैं अपको उन तैम के बाद जब आप सेटल हो जाओ तो आप ऐसा नहीं करोगे जो अब हम नहीं करते हैं पर जब हम यह आए आए थे तो हम अपने आप तो अपने आप अपने बहुत करे थे और जर्मनी में ऐसे बहुत सारी वेपसाइड जो वन डे टू टू दे जिर्ट रिप ए इस अगर में आपको कुछए हीग करूंग है अगर में आपको गैजटी कर चाहिए तो अगर आपी मेट साथ रहा है नहीं करने में आपकुर्ण इक अपर आप करने तक चलिए वहाula करना थे करना थेखे दएखनार को कि चलो यार साइकल ट्रिप पर चलते हैं या कोछ और होगा तो इस तरीकी की चीज़े के लिए मैं आपको बोलूमी अगर आपकी पास अल्रेडी है तो आप कर लो अदर्वाइस यहां पर डिकेटलॉन और भी बहुत सारे स्पोर्स प्रेंड होते हैं उससे खरीड लो नेक्स पोइंट है बाउद विंटर्स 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 में में आपको पताया बहुती डिप्रेशिंग हो जाता है यहां पर एक तो बहुत लंबी यह ति इस को इंजॉय करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आपको यहां पर आते सहीं सीख लेनी चाहिए तो स्की स जो है वो लोग बहुत enjoy करते हैं यहां पर मैंने भी तक नहीं सीखिया बर्ट हमारा नेक्स जो है टारगेट वो यही है skiing सीखने का और वो particular skiing सीखने में आपको बहुत सीख जाओगे तो बहुत मसाएगा क्योंकि आप कर सकते हो और जो winters है वो आपको easily निकल जाएगी तो यह भी जरूरी है plus skiing का experience भी बहुत ही different होगा हम लोगों को तो आपको यह भी जरूर करना चाहिए यहां पर आकर और भी ऐसे बहुत सारे जोंगे पर आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत ही simple से कुछ दूस बताया है जो आपको यहां पर करने चाहिए इसमें से कोई आप already start कर दियो जो आपको नहीं पता था जरूर मुझे comment करना seriously मैं जानना चाहती हूँ और आपको वीडियो कैसा लगा हो वो जरूर कमेंट करना आपके feedbacks जो है वो बहुत ही important होते हैं अच्छा लगता आपके comment सुनने में देखने में बाकी जो रिवायर की free link है transfer link from Europe to India और UK to India वो available है description box पे उतके features जो है वो अभी के time पे आप उसका फ subscribe का नमान बूला, bye-bye!